दोस्तो सब्सक्राइब करें ये एक समनाने यूटूब चैनल को और लेटेश्ट टेकलों इस वीडियो सबसे पहले देखने के लिए अपने मोबाइल पर इस बेल आइकन पर प्लिक करें दोस्तो आप यहां पर देख रहे हैं मेरे हाथ में ये मोबाइल है लवाई आप का 2403N मोडल नमर है इसका और दोस्तो मैं बजा दू कि इस मोबाइल को अगर आप फ्लेश करना चाहें तो आप मिरिकल बॉक्स से फ्लेश कर सकते हैं लेकिन 2.69 या 2.68 से फ्लेश नहीं कर जो जरासा भी आउन नहीं होता ये मोबाइल पूरी तरह से बंद है ठीक है तो इस मोबाइल को आज हम दिखाएंगे आपको मिरिकल बॉक्स से फ्लेशिंग करके कैसे मिरिकल बॉक्स से फ्लेशिंग के जाता है तो दोस्तो आप यहां पर देख सकते हैं कि यह जो फ्लेश फाइल है तो यह फ्लेश फाइल जो तक्रीबान जो है 502 MB की फाइल है चलिए मैं आपको दिखा दू इसकी प्रोपर्टी यहां पर रैट क्लिक करके चलिए मैं आपको दिखाना चाहेंगे यहां पर इसकी फाइल की साइज है 502 MB लगभग इससे आप डाउनलोड कर सकते है और आसाने से डाउनलोड कर सकते हैं ज्यादे MB की फाइल यह नहीं है ठीक है यह तक्रीबान 502 MB की फाइल है चलिए इससे रैट क्लिक करके हिम आपको इसकी प्रोपर्टी दिखा लगते हैं आपड़ तो दोस्तों आप इहां पर देख सकते हैं कि इसकी प्रोपर्टी GG हम देख रहे हैं 502 MB की फाइल है तो आप इसे आसानी से डाउनलोड कर सकते हैं और इसकी लिंक जो हमें आपको वीडियो के डिस्क्रेप्शन में दे दूंगा ठीक है तो यह कंपरेशर फाइल है तो इस फाइल को पहले हमें एक्स टायर करना होगा चलिए इस फाइल को पहले कार गलिए इस का शीष्ट शबिए पhteल है कर दो कर दो कर दो तो दोस्तों आप दे सकते हैं कि यह फाइल जो है एक्स्टर हो चुका है चलिए इस फाइलमें इस पॉल्डर में कि लिकार को दिखाते हैं कि यह कितने आप सब्सक्राइब तो हमारा मेरिकल टूल जो है उपन हो चुका है उसके बात हमें करना क्या है कि सबसे पहले हमें यहां पर कोईल कम पे जाना है कोईल कम टूल हमें यहां पर जो है आपर कंट और लिए उसके से हवे करना है कि हमें जो पहले जो है Sबसे पहले जो आपना जो प्लाशिंग का जो है यहां फ्लासिंग के ओप्शन पर हमें यहां पर किलिक कर देना है ठीक है तो चलिए यहां पर हम फ्लासिंग के ओप्शन पर यहां पर किलिक कर देते हैं उसके बाद दोस्तों आप यहां पर देख सकते हैं कि यहां पर जो आटो प्रोग्रामर का जो आप्सन है आप यहां पर देख रहे हैं कि यहां पर जो आटो का चेक लगावा है तो इस आटो के चेक को आपको हटा देना है क्योंकि अगर आप इस ओटो के चेक को अगर आप नहीं हटाएंगे तो यह जो ऑटो प्रोगामर फाइल का जो एरिया है यह जो है फाइड हो जागा ठीक है तो इस ओटो का चेक आपको हटा देना है तो आपको जो नीचे में सबसे पहले जो यहां पर आप देख रहे हैं कि ह हमने अपने फ्लेस फाइल को सब्सक्राइब करते हैं तो हम अपने फ्लेस फाइल को सब्सक्राइब करने के लिए हमने डेस्टॉप पर जो फाइल रखी है फ्लेस फाइल ठीक है तो डेस्टॉप पर हम क्लिक करके यहां पर जो अपना जो फाइल है वो फाइल को हम जो है कि पेलिग किया हो इसे , जो रैणा करके इसे ओपन हम कर रहे हैं Star आप फीर से हम इहाँ पर open कर देती अ और एक बार फिर से यहाँ पर open कर देते हैं रें रें फे वाइत से आप इहाँ पर नोग जो अब लेड़ से दो हगा last तो यह file हमें डाल दिया यहाँ ठीक है और दूसरे नमर पर हमें करना है सिरब दूसरी नमर पर किलिक करना है कर दोस्तों आपको दिखाने के लिए आपको संजाने के लिए अच्छी तरह से और आप लोगे में कई सबस्राइबर ने कहा दक भाई आप बहुत तेज बोलते हैं तो आप धीरे बोलब कीजिए तीसलिए मैं जो इस वीडियो में काफी slow बोलने की कोसिस कर रहा हूं क्योंकि मुझे आदध तो है नहीं slow बोलने का लेकिन फिर भी मैं बहुत ही कोसिस कर रहा हूं slow बोलने की तो चलिए मैं आपको यहां पर दिखाना चाहूंगा दोस्तों कि आप यहां पर देख सकते हैं कि device manager में आपको undert98 यहांपर बंबाल पे जो को अज़र कर रहा है तो चलए दोस्तो पहले हम अपने मोबाइल को यहांपर बूट कर आते हैं और कियो लोनो नौड यहांपर 20 है जो आना चाहिए तों दोस्तों मोबाइल का जोबूट की लुए पूरा उसके बाद मैं आंत में आपको बता दूँगा कि इसका कौन बूट किया जाता है Miracle Box में इस mobile को बोट कराने के लिए इस की है तो इस की के बारे में जो मैं आपको वीडियो के आंत में बता दूँगा तो चलिए पहले इस mobile को हम यहां पर बूट कराते हैं device manager से उसके बाद हम आपको दिखाते हैं कि इस mobile को कैसे जो है फ्लेक्स करना है और कैसे इसका method हमें यहां पर select करना है medical tool में है तो दोस्तों आप यहां पर देख सकते हैं कि जो हमारा जो क्यूडी लोडर नौहजार आट आ चुका है हमारे device manager में और हमारा mobile जो यहां पर device manager से बूट कर चुका है ठीक है तो अब हमें करना क्या है कि अब हमें जो अपने जो यह जो मिनिकल टूल है क्वेलकम टूल जो है क्या है तो इस क्योडिल के यहां पर नौहजार आ चुका है तो चलिए जो क्यों करना चाहें के लिए अब देने ड्रो ka 1 करते हैं तो आपका मुबाइल का इफर This लुट अब्हों करें इसी वाला झाईत है तो फ़ार के लिए नहीं. वाले बूट को आपको स्लेट करना長始 लिए चो принारे में दो सकते हैं. इस मोड्रील के लिए यह वाला बूट को स्लेट करना है। तो यह वाला root हमने स्लेट कर लिया है। उसके बाद देशेक्ते हैं कि यह मोबाईल कोड़ा। और भी हमारा बूट कर रहा है और यह मोबाईल फ्लेस होने की कोशीश में हैं हुआ है तो दोस्तों आप देख सकते हैं कि हमारा मोबाईल जो है बूट कर चुका है और हमारा मोबाईल का जो फ्लाषिंग है वो शुरू हो चुका तो दोस्तों मैं आपको बढ़ा दू कि वीडियो में आपको जो यह मोबाइल को जिस मोबाइल को फ्लेश कर रहे हैं इस मोबाइल का मैंने आपको दिखा दिया था आप अपने दिमाग में रखेगा और इस मोबाइल को भी हम आपको आउन करके दिखाएंगे फ्लासिंग होन ज्यान से तो दोस्तों आप यहां पर देख सकते हैं कि मोबाइल जो है अन हो चुका है चलिए आप बात करते हैं मोबाइल को बूट कराने के लिए मिरिकल बॉक्से मोबाइल का बैटरी मोबाइल से निकाल देना है बैटरी मोबाइल में बिल्कुल भी नहीं लगाना है और लगाएंगे मोबाइल वावरेट करेगा और जैसे मोबाइल वावरेट करेगा आपको जो है स्टार हज बटन को छोड़ देना है और अटोमेटिकली जो है इसका क्यूदी लोडर 9008 आपके डिवाइस मेजर में सो करेगा तो दोस्तों अगर आपको यी वीडियो अच्छा लगा और आपके किसी काम आया तो वीडियो को लाइक जरूर करें और शेर करें फेस्बूक वाटसब पर अपने दोस्तों के साथ और आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लें तो मिलते हैं किसी नेक्स वीडियो में टब तक के लिए बाट